शुक्करवार 15 जून 2018 को रामपूर पुलिस एक खत्या के मामले में ब्लाश्टर सिंग वे उनके पुत लल्ला सिंग निवासी स्यदीपूर हराईया थाना खीरी के और आतरी एक बजे करीब भर से उठालाई थी परिवार का रोप है कि दो दिन तक रजापूर पुलिस ने ब्लाश्टर वर लल्ला सिंग की पिटाई की जिससे ब्लाश्टर की हलत बिगड़ गई प्लाश्टर की बदनी राम दुलारी वे चोकी लड़की गुडिया रविवार को अपने पिता को जब देखने आई तो उसकी हलत भेहत खराब थी इसे लेकर मा बेटी ने पुलिस के उच्छा दिकालियों से स् sóloकायत की बात की तो चोकी में तना सिपाईों ने मा बेटी को ये कह कर भेज दिया की इनने चोड़ दिया जाएगा जिसके बाद मा बेटी घर चलि आई मा बेटी जब दूसरे दिन चौकी पहुंची तो उन्हें पता चला की ब्रश्टर वर लल्ला सिंग को छोड़ दिया गया है तो उन्हों इलाज के लिए जिला स्पताल गए हैं और पुलिस द्वारा उन्हें इलाज के लिए 4,000 रुपे भी दिये गए हैं इसके बाद बुलश्टर की हालत गंबीर देखते हुए डॉक्टर ने उन्हें लखनाओं के लिए रैफर कर दिया सोमार की सुबैल अल्ला ने लखनाओं से फोन कर अपने परिवार को पिता की मौत की सूचना दी जैसे ही ये खबर गाओं में फैली लोग आकोशित हो गए और रजापुर चौकी पहुँच गए जहां गामीरों ने पीली भीतपस्ती राजमार को जाम कर दिया नयाय मांगने पर पहुँचे गामीरों की सुनना तो दूर जाम लगने के बाद पुलिस ने गामीरों को तितर बितर करने के लिए लाठी चार्ज तक कर दिया वहीं लाठी चार्ज में मर्तक के परिवार की कई महिलाओं को भी कंबीर चोटे आई हैं तो वहीं गाओं के कुछ लोग भी घायर हो गए गामीडों द्वारा जाम लगाई जाने की सूचना पर जहां सीयो सिटी आरके वर्मा मौके पे पहुँचे तो वहीं आजपास के ठाने की पुलिस को भी मौके पर भुलाया गया मामले की जानकाली देते हुए मौतक के रिष्टेदारों ने बताया कि शुकरवार की सुबह मौतक के बतीजे रोहन सिंग, पुत्र, कलस्टर सिंग का लहू लुहान साव गन्ने के खेत में मिला था जहां युवक की हत्या का अंदेशा लगाते हुए परिवाद द्वारा अग्यात के विरुत तहरीर दी गई थी वहीं परिवार का रोफ है कि पुलिस इस मामले में ब्लश्टर वरलला सिंग को उठा कर चौकी ले आई थी जहां दो दिनों तक उसकी जम कर फिटाई की गई इससे ब्लश्टर सिंग की मौत हो गई